आज आप सब बहुत अच्छा प्रश्ण किये हैं स्वप्न के बारे में हैं आप लोगा ने प्रश्ण किया है कुमा देखने के बारे में स्वप्न में कुमा देखा गया है और बात है कि स्वप्न को यदि आप एक संकेत मान रहे हैं तो अच्छा संकेत, खराब संकेत स्वप्न के माध्यम से तो मिलता ही मिलता है लेकिन स्वप्न में कुमा देखने का मतलब अच्छा ही माना गया है, विद्वानों ने अच्छा माना है स्वप्न में कुमा अगर दूर से देख रहे हैं, दूर पर खड़े हैं, देख रहे हैं कि वहाँ कुमा है तो यह अच्छा है, आपके जीवन में कल्यान होगा, शुब है, स्वप्न शुब है और सुख, शम्रिधी, संतती की प्राप्ती, इत्यादी शब होगा, धन मान की प्राप्ती होगा और अगर कुवा के करीब में गए हैं, कुवा पर ही स्वप्न का अगला जो विचार होता है, वह हमें बतला रहा हूँ कि स्वप्न में आप कुवा के पास चले गए हैं, और कुवा में भी देख रहे हैं, आप कुवा में जल है और वह जल है तो कैसा जल है? स्वक्ष जल है बिलकुल साथ पीने लाइक जल है तो इससे आपको धन का लाभ होगा, मान का लाभ होगा, जस की प्राप्ती होगी और विविद प्रकार के सुख साधनों की प्राप्ती होगी कुवा में यदि आपने स्वक्ष जल देखा है तो इसके बाद आता है प्रश्ण आपके लिए कि कुवा में आप जल देखे ही नहीं कुवा में क्या कुछ बोल रहे हैं कुवा में पानी है ही नहीं आपने देखा कि कुवा, आपने देखा, नीचे देखा तो पानी है लिस का मतलब है कि आपके प्रयास्त का प्रतिफल सुन्य हो जाएगा, अर्थात आपको वो धन संप्धा की प्राप्ति की जो आसा है न, ओ आशा पुर्ण नहीं होगा, आशा भंग हो जाएगा, कुवा में पानी नहीं है कुछ लोग कुवा में पानी को न देखते हुए भी पानी की कल्पना करते हैं अर्थात उनको एक आशा मिलती है कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कुवा में गीर जाते हैं कुवा में गीर जाने का मतलब है कि आप सत्रू के सडियंत्र जाल में चल रहे हैं सडियंत्र जाल में आप चल रहे हैं आपको सावधान रहनी की जरूरत है और निज बिबेक से कार्ज करनी की जरूरत है और पुना कुवा के बारे में विचार की जाती है तो जैसे किसी ने देखा कि कुवा का निर्मान हो रहा है कुवा का निर्मान हो रहा है कुवा का निर्मान होने का मतलब होता है कि आप निश्चित रूप से शहयोगी पाएंगे अपनी जीवन में और मांगलिक कार्ज आप क्या होंगे तो मांगलिक कारज भी होंगे, शहयोगियों की भी प्राप्ति होगी, परंतु एक बात से मैं सबको सावधान करता हूँ, आपको भी मैं सावधान कर रहा हूँ, कि अंध भी स्वास में नहीं पड़ना है, और निजबिवेक से कारज करना है, तो प्रभु के पावण चरण कमलों में आपका नेह हो, संकेत अच्छा होता है, कुवा देखना सुभ होता है, और यह सुभता आपकी जीवन को प्रभावित करें, यही प्रभु से सबके लिए काम ना की जा रही है, तो आपनी जो सत्य समाधन चुतिस कर जाले को यह प्रश भेजा कुवा देखने के बारे में आपके उत्तर यही थे, आशा है आप अपना उत्तर प्राप्त कर संतुष्ट हुए होंगे, तो आज के लिए इतना ही, अब अगले दूसरी विभाग के प्रशनों पर भी विचार करने का समय आ गया है, अता अब उन प्रशनों पर भी ह हम विचार करेंगे, ठीक है, जै स्रे कृष्णा